यह पहला हलाल इंकम यहां से शुरू करें कस्प हलाल मतलब हमारी इंकम एर्णिंग्स शुरू भी हलाल ठीक है सही जगा से हमारी इर्णिंग्स आए फर्स पॉइंट है सबसे है मैं और यह बात याद अख लिजे हलाल इंकम की मिसाल ऐसी है जैसा आपके गाड़ी की चाबी पूरी गाड़ी भी खढ़ जात तो गाड़ी को कुछ ने कर सकते हाँ इसको क्रेट में उठा के लह जा सकते हैं स्टाटू क्यण की इसे होती है कुछ में न rougeवी पूरे मूंई कि पूरे मामलाद कुछ चला सकती है अगर इसमें गरबड होती इबादते खलास नमाजें खुबल नहीं होती, दुआएं खुबल नहीं होती रोजा खुबल नहीं होता, हज खुबल नहीं होता अम्रा खुबल नहीं होता, जखात खुबल नहीं होती फिनिश तो हलाल इंकम शुड़ भी हलाल ये सबसे पहला इंपॉर्टन पॉइंट है याद रखिए अल्लह ताला ने इस शरीयत में इंसानों और जानवरों में फर्ख किया जानवरों को ये छूट है कि कहीं से भी खाया और कुछ भी खाया कभी कर आपके आके खेत में मूँ बेखा लेते कभी मौली बॉला नहीं खाना तो भी खा लेते उनको विचारों को नहीं समझते लेकिन अबन आदम को इनसान के लिए कुला जूढ़ मुच जाओ यहां मुच जाओ ऑर जिरों तो बिस उस शरीयत ने जानवरों को चूट दे रखी है अचार फर्माते हैं, एक आदमी तवील सफर पर और एक मुखद्स मुखाम पर जा रहा था, मुखद्स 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 मु तो सफर भी मामूली नहीं है ये बाद भी जाने लिए मुकदस अच्छा है मुसाफिर वैसी मुसाफिर की दूआ ला सुनता है फिर मुकदस मुकाम की तरफ जा रहा है तो उसका मुकाम तौर बढ़ गया इस हाल में जाता है कि इसके बाल परागंदा है और इतना सफर से ठक करता है और तो ला फरमाता है कि मैं एए बंदे तेरी दूआ कैसे सुनू तेरा खाना हराम तेरा पहना हराम तेरी परवरिश हराम पर हुई आए मेरे बंदे मैं तेरी कैसे सुनू तो मुकदस मुकाम पर जा रहा है तो मुसाफिर है मुसीबत में है लेकि मैं तेरी कैसे सु हुआ है मेरे बंदे इसलिए कि तेरा पहनना हराम तेरा खाना हराम और तेरी परवरिश हराम पर हुए है तो अल्ला के लिए अपने बच्चों की परवर्श हराम पे बनत जाथ हराम कमाने वegan आदमी से अपने आपको नहीं बरबाद करता है अपनी जनरेशन्स को बरबात करें बहुत इंपॉर्टन हलाल रोजी बहुत इंपॉर्टन हलाल रोजी बहुत इंपॉर्टन हलाल रोजी ये बहुत हैमे मेरी नमाजे, रोजे, जकात, हज सब डिपेंडेंस को सब डिपेंडेंस, हाँ, मैं हराम कमाऊ और लाग और करोड़ों सत्का करूं पूटी कोड़ी का जिनम बलेंगा एक नेकी ने लिखे जाएगी चुकि हराम के वज़े से तो ये बात याद रखे लिजे हलाल कमाना इसे तरह हदीस में अलफाज बहिकी में रिवायत है वो गोश्त और खून जो हराम पर परवरिश पाए इसका ठिकाना जहन्म की आँग है वो गोश्त और खून जिसकी परवरिश हराम पर हो उसका ठिकाना जहन्म की आँग है तो अपने गोश्त और खून को हराम पर मत पलने दीजे अपने इंकम को बहुत लिमिट कीजे हरام कमाने की एक वजह में से एक वजह और अहम वजह यह जरूरत की चीजों का स्टैंडर्ड मालूम नहीं है हर चीज जरूरत की तो लाओ बस अब और हराम कमाओ लाओ खरीज़ तो बहरे रहाल हलाल कमाओ हलाल में जो आता है वो तुम्हारा है हराम से बचना बेहत जादा जरूरी है एक मसल्मान के लिए जरूरी है कि वो जो कुछ हासिल करता है इस्तेमाल के लिए खाने पीने के लिए वो हलाल से हो वरना लग बलिज़ जो है उसकी किसी चीज़ को खबूल नहीं करेंगा आई एक रिवाज सुनी राफिर रजी अल्लाहन फर्माते हैं ये मुस्नद एहमत की रिवायत है नभी एकरम सल्ले लावले समय दर्याप किया कि कौन सी कमाई सबसे बहतर है और पाकीज़ा है और अच्छी है आपने परमार का आदमी का अपने हाथ से कमाना और तिजारत जो पाक बाजी और ध्यानत के साथ की जाए तो यहांस सबस्ता yes harust से कमाने की फजी। हाँ हमारे जमाने में हाथ से कमाने को इंसान बहुत है। बड़ा महनत वाला काम समझता। हाथ से कमाना बहुत महनत का है है हाथ सर थी जारा जिस में डारेक हाथों का involvement होता है। इसमें आप बिल्कुल बेसिक से जानते हलाल है वलकर जो मैनिफेक्चर होके आगी तो आपको नहीं पता कैसा हुआ शिया इस्तिमाल कैसी भी नहीं पता लेकिन जब आदमी हास्ते करता हर चीज़ को पता होती है तो हास्ते कमाए गई उसको बढ़ावा दिया गया तो पहला पॉइंट हम करीच जाकला